बात करते हैं Venom the last dance के लास्ट Post Credit Scene की मूवी की। शुरुआत में एडी और Venom एक मैक्सिकन रिजॉर्ट में सब कुछ तोड़ते फोड़ते अपनी बार टेंडिंग स्किल से अपने लिए ड्रिंक बनाते हैं और ड्रिंक पीने के बाद वहां से जाते हुए वो एक टिप छोड़ते हैं, जिसमें से Venom का थोड़ा सा सिम्बायोट भी छूट जाता है, जिसके बाद में रेक्स स्किटलैंड कनेक्ट कर लेता है और बेचारे उस बारटेंडर को ले जाता है पूछताछ के लिए। अब पूरी मूवी की तबाही के बाद Post Credit Scene में कंफ्यूज बारटेंडर एरिया 51 के मलबे से बाहर आता है और बाहर का नजारा देखकर सोचता है कि यहाँ क्या हुआ है। तब वो वहां से चिल्लाते हुए भागता है और वो दूर जा रहा है, तभी कैमरा पास में फोकस करता है और तब हमें दिखता है कॉकरोच, जो कि एक टूटे हुए सिम्बायो सैंपल वॉल के पास से निकलता है। कॉकरोच के बारे में मूवी की शुरुआत में डॉक्टर पेन ने भी बताया था कि कॉकरोच कभी नहीं मरने वाला, वो 28 करोड़ साल से अर्थ पे है और अभी भी नहीं जाने वाला। तो कॉकरोच का यह Post Credit Scene में देखना कहीं ना कहीं बता रहा है कि Venom भी कहीं नहीं जाने वाला, उसका वॉल टूट चुका है, वो आजाद है और वो वापस आएगा। हम ऑलरेडी मैक्सिको से बाहर वाले सैंपल के बारे में बात कर चुके हैं और अगले Venom की भी। हालांकि एडी ब्रॉक का Venom वापस आए तो कहानी ज्यादा जबरदस्त लगेगी। अभी Venom सिम्बायोट का एक हिस्सा marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में भी है और कुछ रूमर्स आए हैं नल को अपनी फिल्म में यूज करके बर्बाद कर सकता है। पर मैं हैरान होता हूँ कि यह वही स्टूडियो जिसने हमें तीन जबरदस्त सैम रैमी की स्पाइडरमैन मूवी दी है, जो ऑसम मार्क वेब की स्पाइडरमैन मूवी दिखाई, तो वो अभी सारे स्पाइडरमैन रिलेटेड कैरेक्टर की मूवी इतनी कमजोर क्यों ला रहे हैं, खास करके Venom की स्टोरी का, क्योंकि आर रेटिंग के साथ स्टूडियो इंटरफेयर्स बिल्कुल खत्म हो जाता है। हालांकि अभी एक आर रेटेड प्रोजेक्ट आने वाला है, देखते हैं सोनी की तरफ से इस साल एक और marvel मूवी आ रही है क्रेवन द हंटर। जिस तरह सोनी ने Venom the last dance को हैंडल किया है, जिसमें कई जबरदस्त चीजें हो सकती थी, वही अब ऑडियंस की उम्मीदें क्रेवन द हंटर को लेकर थोड़ी कम होती हुई दिख रही हैं। हालांकि ये Venom मूवी भी बॉक्स ऑफिस पर पैसे छाप रही है। वर्ल्ड वाइड इस फिल्म ने पचहत्तर मिलियन डॉलर से भी ज्यादा कमाई कर ली है, खासकर चाइना में, जहां लोगों को ये मूवी बहुत पसंद आ रही है और अपने देश में भी इसके अच्छे नंबर्स हैं। तो Venom अभी भी धमाल मचाने वाली है, तो Venom का जलवा अभी कुछ टाइम और चालू रहेगा। पर आपका क्या कहना है नल और Venom के फ्यूचर के बारे में? क्या आप आगे एडी और Venom को देखना चाहते हैं या Agent Venom को? और आप नल के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।